हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं काफ़ी अच्छे होंगे। तो दोस्तों कल की तारीख में सेलो वर्ल्ड का जो आईपीओ है, इस आईपीओ में अप्लाई करने के लिए आखिरी दिन है। तो क्या इस आईपीओ में हमें अप्लाई करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, इस पर हमारा फाइनल डिसीजन क्या है वो हम जानेंगे। उसके अलावा ब्लू जेट हेल्थ केयर का जो आईपीओ है, शायद उसकी लिस्टिंग एक नवंबर मतलब कल की तारीख में होने वाली है, क्योंकि कई कई जगह इसकी डेट जो है चेंज कर दी गई है। पहले ऑफिशियल डेट छह नवंबर को थी और किसी किसी वेबसाइट पर दिखा रहा है कि भाई एक नवंबर को इसकी लिस्टिंग होने वाली है। तो हम मान के चलते हैं कि भाई हो सकती है एक नवंबर को लिस्टिंग डे स्ट्रेटजी देख लेंगे। पर अगर मान लो कल नहीं होती है लिस्टिंग, जो भी डेट वगैरह चेंज होती है, तो मैं उस पर आपको अपडेट दे दूंगा। तो अभी हम लिस्टिंग डे स्ट्रेटजी तो देख लेंगे, ठीक है। फिर उसके अलावा दोस्तों ओनासा कंज्यूमर मतलब मामा अर्थ के आईपीओ को पहले दिन कितने के सब्सक्रिप्शन मिला है। उसके अलावा तीन नए Upcoming आईपीओज आ रहे हैं, उसके अंदर एक ऐसा आईपीओ है जिसकी डिमांड बहुत जबरदस्त रह सकती है, उसके बारे में भी हम जानकारी लेंगे। सारी चीजें क्लियर करेंगे इस वीडियो के अंदर। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों Telegram, Instagram और Free में डीमेट अकाउंट सबके लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है। Telegram चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिए ताकि छोटा मोटा अपडेट मिलता रहे। और हमने WhatsApp चैनल भी बनाया है, WhatsApp चैनल को भी जरूर ज्वाइन कीजिए, उसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है। सबसे पहले बात करें सेलो वर्ल्ड का जो आईपीओ है, उसका आईपीओ में हमें अप्लाई करना चाहिए नहीं करना चाहिए, फाइनल डिसीजन क्या है, क्योंकि कल की तारीख में आखिरी दिन है। तो सबसे पहले इसका ग्रे मार्केट का प्रीमियम देखते हैं। तो ग्रे मार्केट का जो प्रीमियम है एक सौ तीस रुपए पर शेयर है, ठीक है। तेईस मतलब तेईस शेयर्स का ये लॉट है, दो हजार नौ सौ नब्बे रुपए एक लॉट पर आज की तारीख में हमें फायदा देखने को मिल रहा है। परसेंटेज वाइज करीब करीब बीस परसेंट जैसा ग्रे मार्केट का प्रीमियम है। तो हमारा मिनिमम क्राइटेरिया रहता है सेफ्टी से अप्लाई करने के लिए बीस परसेंट, तो उसके आसपास चल रही है अभी इसकी ग्रे मार्केट का प्रीमियम। बाकी देखिए दोस्तों, ग्रे मार्केट के प्रीमियम के पूरे भरोसे नहीं रहना चाहिए, ये सिर्फ एक अंदाजा है, गैस होता है कि मैनिपुलेट भी हो सकती है, इसलिए पूरे इसके भरोसे ना रहें, बाकी सारी चीजें भी देखिए। तो अभी फिलहाल तो डिमांड ठीक नजर आ रही है ग्रे मार्केट के अनुसार, ठीक है। दूसरी, इसकी एंकर लिस्ट भी बहुत ही बढ़िया आई है, मतलब सारे एफ I Is की बात करें या बड़े इंडियन म्यूचुअल फंड्स की बात करें या बड़े इंश्योरेंस कंपनीज की बात करें, तो सारे बड़े नाम इसके अंदर शामिल है। ये बहुत ही अच्छी बात है, मतलब एक आइडियल एंकर लिस्ट आई है इसकी, तो ये तो बहुत अच्छी बात है। और उसके अलावा कल की तारीख में आप क्यू आई बीज का भी सब्सक्रिप्शन देख लीजिएगा, मतलब और ज़्यादा सेफ्टी से अप्लाई करना है तो क्यू आई बीज का बारह एक बजे के बाद सब्सक्रिप्शन देखिए कि भाई क्यू आई बीज अगर ज़्यादा सब्सक्राइब करते हैं तो हो सकता है और अच्छा हमें लिस्टिंग गेंस मिलने की पूरी संभावनाएं हो सकती है। तो ये सारी चीज़ें चेक करके उसके बाद अप्लाई करने का सोचिए। बाकी अभी ओवरऑल लिस्टिंग गेंस के हिसाब से तो ठीक नजर आ रहा है। बाकी दोस्तों कोई भी डिसीजन लें, अपनी रिस्क और अपना एनालिसिस लगा के लें। आप लोग क्या करेंगे, अप्लाई करेंगे या नहीं करेंगे, मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। फिर दोस्तों लॉन्ग टर्म के हिसाब से क्या इस आईपीओ में अप्लाई करना चाहिए नहीं करना चाहिए, तो पॉजिटिव्स नेगेटिव्स दोनों ही देख लेते हैं। सबसे पहले इसके पॉजिटिव्स अगर देखें, सेलो वर्ल्ड का जो आईपीओ है उसकी ब्रांड वैल्यू बहुत अच्छी है, सेक्टर बहुत ही अच्छा है, मतलब ये अलग अलग सेगमेंट के अंदर जो डील करती है, मोल्डेड फर्नीचर बनाती है, हाउसवेयर, किचन वेयर्स ये मैन्युफैक्चर करती है, और राइटिंग एसेसरीज जैसे पेन वगैरह है, शुरुआत से ही पेन आते हैं, इसके प्रोडक्ट्स बहुत बढ़िया क्वालिटी के प्रोडक्ट्स आते हैं, तो ये इसके लिए पॉजिटिव पॉइंट है। और साठ साल पुरानी कंपनी, मतलब साठ साल का एक्सपीरियंस है अपने ही सेक्टर के अंदर, ये और बेनिफिट हो जाता है इस कंपनी के लिए। और उसके अलावा इसके फाइनेंशियल्स बहुत अच्छे हैं, रेवेन्यू प्रॉफिट के अंदर साल दर साल ग्रोथ है।
और फाइनेंशियली मजबूत कंपनी नजर आ रही है। हालांकि डेट है इसके ऊपर, पर ये चुकाने की कैपेसिटी भी रखती है। R O E R O C E भी बहुत अच्छी है, return on equity, return on capital employed काफ़ी अच्छा है। तो मतलब ये सारे पॉजिटिव पॉइंट हो जाते हैं इसके। ओवरऑल ये कंपनी जो है काफ़ी अच्छी नजर आ रही है। ऊपर से इसकी एंकल लिस्ट भी काफ़ी अच्छी आई है। और नेगेटिव्स के अंदर बात करें तो नेगेटिव मुझे एक पॉइंट ही लगा, वैल्यूएशंस थोड़ी सी और सस्ती होती तो और ज़्यादा बढ़िया रहता। वैल्यूएशंस सस्ती नहीं है, हालांकि आजकल सारे आईपीओज आ रहे हैं तो महंगी वैल्यूएशंस लेके आ रहे हैं, तो वैल्यूएशंस थोड़ी सी मुझे महंगी लगी, बाकी सारे पॉइंट्स इसके काफ़ी अच्छे हैं। तो ओवरऑल लॉन्ग टर्म में भी मुझे ठीक कंपनी नजर आ रही है। बाकी देखिए दोस्तों, डिसीजन आप अपनी रिस्क और अपना एनालिसिस लगा के ही लीजिएगा। मैंने सारी चीजें आपकी क्लियर कर दी, अब डिसीजन आपको अपनी रिस्क और अपना एनालिसिस लगा के बनाना है। तो मुझे कमेंट करके जरूर बताइए आप लोग क्या करेंगे, लॉन्ग टर्म के लिए अप्लाई करेंगे या नहीं करेंगे, मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। पर्सनली मैं क्या है कि रिटेल कैटेगरी के अंदर अप्लाई करूंगा, मतलब 3 से 4 लॉट अप्लाई करने की कोशिश करूंगा, उसके अंदर 1-2 लॉट लग जाते हैं तो मैं लॉन्ग टर्म के लिए उसको होल्ड करने का सोच रहा हूं। मतलब लिस्टिंग गेंस के लिए मैं ज़्यादा नहीं सोच रहा हूँ, लॉन्ग टर्म के लिए सोच रहा हूँ। सेलो कंपनी ठीक है। और दोस्तों डिसीजन मुझे देख के या किसी और को देख के मत बनाइएगा। और दोस्तों आज की तारीख में सब्सक्रिप्शन देखें तो 1.55 गुना ये सब्सक्राइब हो चुका है। क्यूआईबी पोर्शन अंडर सब्सक्राइब है। कल की तारीख में क्यूआईबीज देखते हैं कैसा सब्सक्राइब करते हैं। क्यूआईबीज पर सारी चीजें और ज्यादा डिपेंड करेगी। अगर क्यूआईबीज की तरफ से सब्सक्रिप्शन अच्छा आता है तो मुझे लगता है इसका ग्रे मार्केट के प्रीमियम में भी उछाल देखने को मिल सकता है। और कल की तारीख में टोटल कितने गुना सब्सक्राइब हुआ है गैस लगा लेते हैं। मेरे हिसाब से जो गैस है करीबन 10 से 12 गुना। आपका क्या गैस है मुझे कमेंट करके जरूर बताइए। फिर दोस्तों कल की तारीख में ब्लू जेट हेल्थ केयर का जो आईपीओ है उसकी लिस्टिंग हो सकती है 1 नवंबर को। पहले 6 नवंबर की इसकी ऑफिशियल डेट थी, कहीं कहीं जगह मनी कंट्रोल वगैरह पर 1 नवंबर दिखा रहा है। अब देखते हैं कब होती है इसकी लिस्टिंग। अगर कल हो जाती है तो ठीक है, पर लिस्टिंग डे स्ट्रेटेजी आप सुन लीजिए ताकि आपकी हेल्प होती रहे। तो ये तीन सौ छियालीस रुपए के अंदर अलॉट हुआ है। अभी जीएमपी जो चल रही है करीबन 22 रुपए पर शेयर, मतलब तो जीएमपी के अनुसार तीन सौ अड़सठ रुपए, थ्री सिक्सटी एट रुपीज इसकी लिस्टिंग प्राइस आ रही है अंदाजन। मतलब मैं अंदाजा बता रहा हूँ, फिक्स चीज नहीं है। और हम रेंज के अंदर अगर लेके चले तो साढ़े तीन सौ रुपये से लेकर तीन सौ अस्सी रुपये के बीच में, तीन सौ पचास से तीन सौ अस्सी रुपये के बीच में हमें इसकी लिस्टिंग प्राइस देखने को मिल सकती है अगर मार्केट ऊपर नीचे रहता है तो। बाकी ओवरऑल अभी मार्केट ज़्यादा मतलब डाउन नहीं है, इस हिसाब से लग रहा है कि भाई पाँच से छः परसेंट लिस्टिंग गेंस मिलना चाहिए। पाँच से छः परसेंट होता है करीबन, आप मान के चल लीजिए करीबन आठ सौ नौ सौ रुपए के आसपास हमें एक लॉट पर फायदा देखने को मिल सकता है। बाकी लॉन्ग टर्म के लिए हमें क्या करना चाहिए तो देखो ये कंपनी जो है कॉन्ट्रास्ट मीडिया, कॉन्ट्रास्ट मीडिया मतलब एक ऐसा केमिकल या डाई आती है जो मतलब बॉडी के अंदर जाती है, फिर उसके एमआरआई वगैरह है, सीटी स्कैन करना है तो उसके लिए आसानी रहती है। तो ये कॉन्ट्रास्ट मीडिया मैन्युफैक्चर करती है। आर्टिफिशियल स्वीटनर्स जैसे क्या सैकरीन वगैरह होता है, सुक्रोज, ऐसे आर्टिफिशियल स्वीटनर्स होते हैं, वो ये मैन्युफैक्चर करती है। और एपीआईज, एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स और फार्मा इंग्रेडिएंट्स ये मैन्युफैक्चर करती है। तो काम बढ़िया है और कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर ये मैन्युफैक्चर करके देती है अलग अलग कंपनीज को। यूरोप कंट्रीज में ज़्यादा डिमांड है इसकी।
तो ओवरऑल कंपनी बढ़िया है, इसके जैसी अभी और कोई भी कंपनी लिस्टेड नहीं है, मतलब अपने आप में ये अकेली कंपनी लिस्ट होने जा रही है, तो इसके लिए थोड़ा बेनिफिट दे सकता है। बाकी इसकी आर ओ ई, आर ओ सी अच्छी है, फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग कंपनी नजर आ रही है और एंकर लिस्ट भी ठीक ठाक आई है। तो मुझे लग रहा है कि भाई लॉन्ग टर्म में थोड़े बहुत शेयर्स इसके होल्ड कर सकते हैं, मतलब अगर आपके लॉट लगा है तो थोड़े बहुत शेयर होल्ड कर लीजिए, थोड़े बहुत सेल कर सकते हैं, इस तरह की स्ट्रेटजी अपना सकते हैं। बाकी देखिए दोस्तों, डिसीजन आप अपनी रिस्क और अपना एनालिसिस लगा के ही बनाइएगा, सारी चीज़ें आप भी देख लीजिएगा एक बार। फिर दोस्तों ओनासा कंज्यूमर मतलब मामा अर्थ का आईपीओ सिर्फ दो परसेंट ही जीएमपी है, जीएमपी लगातार घट रही है। हालांकि एंकर लिस्ट बहुत ही शानदार आई है, पर मैंने आपको कहा एंकर लिस्ट को ब्लाइंडली हमें फॉलो नहीं करना चाहिए और रिव्यू का वीडियो मैं डाल चुका हूं, क्योंकि एंकर्स जो है बड़े इन्वेस्टर्स वो अपना पैसा कहीं से भी वापस वसूल कर लेंगे, पर रिटेल इन्वेस्टर्स वसूल नहीं कर पाएंगे। इसीलिए आप चीज़ ध्यान में रखिएगा, सोच समझ के ही आप अप्लाई कीजिए और रिव्यू वाला वीडियो जरूर देख लीजिएगा। और अभी पहले दिन टोटल जीरो पॉइंट तेरह गुना मतलब पॉइंट वन थ्री टाइम्स ही सब्सक्राइब हुआ है। अब दोस्तों तीन नए Upcoming IPO जो आने वाले हैं और उसके अंदर सबसे ज़्यादा डिमांड किसकी रह सकती है, तो सबसे ज़्यादा जो डिमांड है ESAF small finance bank की हो सकता है रह सकती है, क्योंकि इसका प्राइस बैंड बहुत ही रीजनेबल मुझे नजर आ रहा है। तो इसका जो प्राइस बैंड है सत्तावन रुपए से लेकर साठ रुपए के बीच में इसका प्राइस बैंड रखा गया है। ढाई सौ शेयर्स का ये लॉट है और तीन नवंबर से लेकर सात नवंबर के बीच में ये आईपीओ ओपन रहेगा। रिव्यू का वीडियो जल्दी ही आपको मिलेगा। अभी कल क्या है कि मैं बाहर जा रहा हूँ जयपुर, तो क्या है कि रिव्यू का वीडियो उसके बाद ही मैं बना पाऊंगा। और अभी जो जीएमपी चल रही है करीबन दस रुपये पर शेयर, ढाई सौ शेयर का लॉट है, पच्चीस सौ रुपये एक लॉट पर फायदा देखने को मिल रहा है। परसेंटेज वाइज पंद्रह से सोलह परसेंट जैसा ग्रे मार्केट का प्रीमियम चल रहा है। तो अभी डिमांड इसकी ठीक नजर आ रही है। बाकी देखते हैं इसकी एंकर लिस्ट वगैरह कहती कैसी आती है, उस अनुसार हमें सारी चीज़ें आगे क्लियर हो पाएगी। फिर दोस्तों एक और Upcoming IPO छह नवंबर से लेकर आठ नवंबर के बीच में प्रोटीन गवर्नमेंट टेक्नोलॉजीज का आईपीओ है और ये कंपनी क्या करती है क्या नहीं करती है वो रिव्यू वाले वीडियो के अंदर सारी चीज़ें क्लियर हो पाएगी। अभी मैंने भी ज़्यादा इसको नहीं देखा है ध्यान से, जब रिव्यू वाला वीडियो करेंगे उसके अंदर सारी चीज़ें हम क्लियर करेंगे। फिर दोस्तों एक और Upcoming IPO सात नवंबर से लेकर नौ नवंबर के बीच में ASK Automotive, ये कंपनी क्या है, ब्रेकिंग सिस्टम होता है, एबीएस एडवांस ब्रेकिंग सिस्टम होता है, बाइक्स वगैरह टू व्हीलर्स के लिए बनाती है। तो ये अच्छी चीज़ है और मुझे लगता है कंपनी की डिमांड अच्छी रह सकती है। जो ये काम कर रही है बहुत ही शानदार काम है, यूनिक काम मुझे नज़र आ रहा है। तो देखते हैं अब इसकी डिमांड वगैरह कैसी रहती है, प्राइस बैंड मार्केट लॉट कैसा आता है, उस पर सारी चीज़ें डिपेंड करेगी। ठीक है, ये हो गए सारे आज के आईपीओ के अपडेट्स। उम्मीद करता हूँ हमारा वीडियो, हमारी जानकारी आपको काफ़ी पसंद आई हुई। पसंद आई है तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो के अंदर। और दोस्तों कल की तारीख में मैं जयपुर होऊंगा, मतलब कल एक नवंबर को जयपुर होऊंगा। कल किसी को अगर मिलना है तो हम मिल लेंगे, कोई भी मैं ऐसी जगह बता दूंगा जहां पर हम मिल सकते हैं।